वीडियो में हम लोग आगे बढ़े और मैं आपको loan लेने का पूरा प्रोसेस बताऊं, उसके पहले यहाँ पे आप एक प्रूफ देख सकते हैं। ये loan हमको मिला है groww app की मदद से। दोस्तों groww app की मदद से आप बिना इनकम प्रूफ, बिना किसी डॉक्यूमेंट के इजीली loan ले सकते हैं अगर आपका groww app के अंदर डीमेट अकाउंट है। अभी दोस्तों आप में से काफी सारे लोग सोच रहे होंगे कि भाई आपने साइट में स्क्रीनशॉट लगा दिया, then हमको बता दिया कि groww app यहाँ पे आपको बिना इनकम प्रूफ, बिना किसी डॉक्यूमेंट के loan देता है, बट आप ये प्रूफ कैसे करोगे कि groww app वाकई में loan देता है। तो दोस्तों ये चीजें मैं आपको तभी बता पा रहा हूँ क्योंकि groww app से मैंने खुद loan लेके रखा है और दोस्तों मैंने यहाँ पे एक या दो loan लेके नहीं रखे, मैंने groww app की मदद से अभी तक पांच loan लेके रखे और मैं यहाँ पे काफी सारे loan पे भी कर चुका हूँ। तो जैसे ही आप groww app के अंदर अपना डीमेट अकाउंट बना लेंगे, डीमेट अकाउंट बनाने के बाद यहाँ पे देखिए आपको loan का ऑप्शन शो कर देगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। फर्स्ट टाइम में आएंगे तो यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन शो करेगा, then मोर के अंदर ही आपको यहाँ पे loan का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक बोनस टिप भी दूंगा जिसका अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो groww app के अंदर आपको हंड्रेड परसेंट loan मिलेगा, then कम से कम रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर यहाँ पे आपको loan मिलने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पचपन हजार रुपए का loan है। नीचे आप देखेंगे तो छह ई एम आई हम लोग पे कर चुके हैं और जो अप्रैल का महीना चल रहा है जब ये वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ तो यहाँ पे इस महीने के अंदर हमारी सात ई एम आई यहाँ पे जमा हो जाएगी। Then दूसरे loan अमाउंट की बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो काफी बड़ा अमाउंट है। के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं साठ ई एम आई इसकी टोटल है, बाईस पे कर चुके हैं और इस महीने जो ई एम आई पे करेंगे उसके बाद हमारी तेईस ई एम आई यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। अभी दोस्तों यहाँ पे देखिए मैं loan क्लोज की बात करूँ तो यहाँ पे देखिए क्लोज लिखा है, यहाँ पे जैसे मैं करूंगा तो यहाँ पे देखिए ड्रॉप डाउन मेनू ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सत्रह हजार का loan, बाईस हजार रुपए का loan, तो ये loan हम यहाँ पे क्लोज कर चुके हैं। तो दोस्तों groww app वाकई में loan देता है और यहाँ पे आपको कोई भी इनकम प्रूफ नहीं देना होता और आपकी प्रोफाइल एलिजिबल है तो यहाँ से आपको इजीली loan मिल जाएगा। groww app se loan लेने के लिए सबसे पहले आपको groww app के अंदर अपना अकाउंट बनाना होगा। अकाउंट बनाने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो पहले आप groww app के अंदर अपना अकाउंट बनाएंगे। अकाउंट बनाने के बाद आप ऐप को ओपन करेंगे। जैसे ही आप ऐप को ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। मोर का सेक्शन आएगा, आप मोर के सेक्शन के ऊपर क्लिक करेंगे।
जैसे ही आप मोर के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने एक न्यू इंटरफेस ओपन होगा। loan के ऊपर क्लिक करेंगे, जो भी आपकी प्रोफाइल के लिए loan रहेगा वो loan यहाँ पे आपको ये शो कर देगा। तो loan अमाउंट अभी आप देख सकते हैं। और दोस्तों इस loan को लेने के लिए हमको कोई भी पेपर वर्क नहीं करना, ना ही हमारे घर पे कोई फिजिकल वेरिफिकेशन करेगा। loan को हम लोग कभी भी बंद कर सकते हैं जिसका कोई भी हमको चार्ज नहीं लगेगा। तो अगर आप इस loan को लेना चाह रहे हैं तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है गेट स्टार्टेड, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप गेट स्टार्ट के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे दोस्तों जितना loan अमाउंट आपको चाहिए उतना loan अमाउंट यहाँ पे आप मैनुअली टाइप करके ले सकते हैं। और आप पूरा loan लेना चाह रहे हैं तो नीचे एक ऑप्शन से कंटिन्यू, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ये शो करेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको वेरियस टाइप के प्लान ये शो करेगा।
तो जो भी लोन अमाउंट रहेगा वो यहाँ पे शो करेगा। अगर दोस्तों आप इस लोन को 12 महीने के लिए लेंगे तो कितना ईएमआई आएगा वो यहाँ पे शो करेगा। और आप इस लोन को 36 महीने के लिए लेंगे तो जो भी आपका ईएमआई रहेगा वो यहाँ पे शो करेगा। आप इस लोन को 60 महीने के लिए लेंगे तो जो भी ईएमआई आएगा वो यहाँ पे शो करेगा। और दोस्तों ग्रो के अंदर सबसे अच्छी बात है कि आप अपनी ईएमआई को कस्टमाइज भी कर सकते हैं। तो अगर आपको ये कोई भी प्लान नहीं समझ आ रहा तो यहाँ पे देखिए कस्टम ईएमआई, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, then अपने हिसाब से आप अपना ईएमआई सेट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे कस्टम ईएमआई पे क्लिक करूंगा, then आपको दिखाता हूँ कि कैसे यहाँ पे सेट करना होता है। यहाँ पे देखिए कस्टम का ऑप्शन से आप कस्टम के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आप कस्टम के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप मैनुअली अमाउंट डालेंगे, कितना अमाउंट आप रखना चाह रहे हैं। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन से कंटिन्यू, आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो ऐसे आप आगे पीछे करके अमाउंट सेट कर सकते हैं। तो अभी हम 12 महीने का रखेंगे ताकि आपको इजीली समझ आए। फिर से हम एक बार कंफर्म के ऊपर क्लिक करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं 12 महीने में हमारा जितना भी ईएमआई आ रहा है वो सभी यहाँ पे आपको ये शो कर रहा है। तो अगर आप अपनी ईएमआई की सभी डिटेल देखना चाहते हैं, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट लग रहा है, क्या क्या चीजें आपको यहाँ पे पे करनी होगी, तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन से डिटेल्स, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप डिटेल्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके लोन की पूरी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, जैसे कि आपका ईएमआई कितना रहेगा वो यहाँ पे शो करेगा, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको देना होगा वो शो करेगा, टोटल इंटरेस्ट शो करेगा, कितना आपको इंटरेस्ट लगेगा 12 महीने में, यहाँ पे आपको जितना प्रोसेसिंग फी लगेगा वो शो करेगा। यहाँ पे जिस डेट को भी आप पैसे निकालेंगे वो डेट शो करेगा, जिस डेट को आपका फर्स्ट ईएमआई रहेगा वो डेट शो करेगा, जिस डेट को आपका लास्ट ईएमआई रहेगा वो शो करेगा, टोटल लोन का टाइम ड्यूरेशन कितना है वो शो करेगा। अगर आप लोन की और डिटेल देखना चाह रहे हैं तो रीपेमेंट शेड्यूल के ऊपर आप क्लिक करेंगे, then वहां पे आपको सभी ईएमआई की जानकारी मिल जाएगी। जैसे ही आप सभी चीजें चेक कर लेंगे आपको अपना ई मैंडेट सेट करना होगा। तो यहाँ पे देखिए आपको लेंडर दिखाएगा कौन आपको यहाँ पे लोन प्रोवाइड कर रहा है। तो हमारे केस में आईडीएफसी बैंक है, ये हमारा लेंडिंग पार्टनर है। जिस बैंक में पेमेंट आपका जाएगा वो बैंक अकाउंट शो करेगा। और आप चाहे तो यहाँ पे चेंज बैंक अकाउंट के ऊपर क्लिक करके अपना बैंक अकाउंट भी चेंज कर सकते हैं। तो मुझे अभी बैंक अकाउंट चेंज नहीं करना, तो नीचे एक ऑप्शन है सेटअप ऑटो पे, हम लोग इसके ऊपर क्लिक करेंगे।
के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे देखिए आप तीन तरीके से अपना ई मैंडेट सेटअप कर सकते हैं, आप डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक नया ऑप्शन काफ़ी अच्छा है, आप यहाँ पे अपना आधार कार्ड की मदद से भी ई मैंडेट कर सकते हैं। ई मैंडेट करने के लिए आप यहाँ पे आधार कार्ड के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप एक चेकबॉक्स लगाएंगे, यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन है, आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे कुछ देर वेट करना है, यहाँ पे ओके आप करेंगे, यहाँ पे आपकी डिटेल शो करेगा, आप इसको अच्छे से चेक करेंगे। यहाँ पे आपका कब से ईएमआई स्टार्ट होगा, कब ईएमआई एंड होगा, सभी डिटेल शो करेगा। पेज को आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड नंबर भरेंगे। आधार कार्ड नंबर भरने के बाद यहाँ पे आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। दोस्तों ओटीपी आपको उसी नंबर पे भेजा जाएगा जो आपके आधार कार्ड के साथ लिंक होगा। तो यहाँ पे मैंने अपना ओटीपी भर दिया, यहाँ पे आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो दोस्तों इस बार क्या होगा, अभी आपके बैंक अकाउंट के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसके ऊपर अभी एक ओटीपी आएगा, तो उस ओटीपी को यहाँ पे भरेंगे। ओटीपी भरने के बाद कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपका ई एच कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे आपको कुछ देर वेट करना है।
यहाँ पे आप ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ओके के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको अपना सेल्फी अपलोड करना होगा। तो सेल्फी अपलोड करने के लिए अलाउ एक्सेस आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अभी आपका कैमरा ऑन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना सेल्फी अपलोड करना होगा। यहाँ पे आपको एक पेज दिखाएगा, यहाँ पे आपकी केवाईसी डिटेल्स रहेगी। अगर ये डिटेल्स सही है तो यहाँ पे कंफर्म का ऑप्शन से आप कंफर्म के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंफर्म के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। यहाँ पे लोन की सभी इंफॉर्मेशन रहेगी, जैसे आपका लोन अमाउंट कितना है वो शो करेगा, प्रोसेसिंग फी कितना लग रहा है वो शो करेगा। यहाँ पे आपको लोन अमाउंट शो करेगा, कितना इंटरेस्ट लग रहा है वो शो करेगा, एनुअल परसेंटेज शो करेगा, मंथली ईएमआई शो करेगा, टाइम ड्यूरेशन शो करेगा, कितने महीने का लोन है, फर्स्ट ईएमआई आपकी कब रहेगी वो शो करेगा, किस बैंक अकाउंट में जाएगा वो शो करेगा। नीचे एक ऑप्शन से।
कंप्लीट विड्रॉ के ऊपर आप क्लिक करेंगे। जैसे कंप्लीट विड्रॉ के ऊपर क्लिक करेंगे तो ग्रो के साथ जो भी मोबाइल नंबर आपका लिंक रहेगा उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे भरना होगा। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे ओटीपी भर दिया। नीचे एक ऑप्शन से कंफर्म, आप कंफर्म के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंफर्म के ऊपर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आएगा, your money on the way. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो पेमेंट है वो ट्रांसफर हो रहा है। यहाँ पे दोस्तों कुछ क्वेश्चन आ रहा है, जैसे कि भाई आप लोन क्यों लेना चाहते हैं, तो लोन फॉर बिजनेस के लिए मैं यहाँ पे ले रहा हूँ। अभी दोस्तों मुझे अच्छे से पता है कि आप में से काफी सारे लोग वीडियो छोड़ के जा चुके होंगे, बट जो लोग यहाँ तक बने हुए जिन्होंने पूरा वीडियो देखा है तो उनके लिए दोस्तों यहाँ पे मैं कुछ बोनस टिप देना चाहूंगा, जिसको अगर वो यूज करेंगे तो उनको भी यहाँ पे इजिली लोन मिल जाएगा। देखिए groww app के अंदर जो भी आपको लोन मिलता है वो ग्रो आपको प्रोवाइड नहीं करता, इनके थर्ड पार्टी जो लेंडर्स होते हैं वो प्रोवाइड करते हैं। जैसे मेरे केस में आईडीएफसी फर्स्ट बैंक है, आदित्य बिरला यहाँ पे है, और ग्रो ने भी अभी अपना एनबीएफसी लॉन्च कर दिया, तो ग्रो भी यहाँ पे लोन प्रोवाइड करता है। तो अगर दोस्तों आप अपने लेंडिंग पार्टनर से लोन लेना चाह रहे हैं तो इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना, आपको अपने दोस्तों लेंडिंग पार्टनर से कंज्यूमर ड्यूरेबल लोन लेना होगा। जैसे टीवी, फ्रिज, एसी, इस तरीके के जो आपके घर के अंदर सामान यूज होता है, आपको अपने लेंडिंग पार्टनर से वो लोन लेना है। Then timely उसका ईएमआई पे करना है। जैसे ही आप अपनी सभी ईएमआई कंप्लीट कर देंगे आपको आगे से कॉल आएगा कि सर आपके लिए लोन अप्रूव हुआ है, आपको लेना है, तो आप उनको मना कर दीजिएगा। एक दो बार ऐसा होगा, then with in one month के बाद देखेंगे तो आपके ऐप के अंदर आपको लोन का ऑप्शन आ जाएगा। अभी आप में से काफी सारे लोग ये भी सोच रहे होंगे कि कौन सा लेंडिंग पार्टनर यहाँ पे सही है। तो दोस्तों मेरे केस में जब भी मुझे लोन मिलता है तो वो आईडीएफसी फर्स्ट बैंक से मिलता है। तो मैं आपको भी यही रिकमेंड करूंगा कि जब भी आप कंज्यूमर ड्यूरेबल लोन लेने जा रहे हैं तो आप बजाज फाइनेंस, होम क्रेडिट इस तरह की कंपनी को अवॉइड करें। Then यहाँ पे आप यूज करें आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का कंज्यूमर ड्यूरेबल लोन। अगर यहाँ से आप एक बार लोन ले लेंगे then timely उसकी ईएमआई पे कर देंगे तो दोस्तों आपको इनकी तरफ से बड़े बड़े लोन ऑफर मिलेंगे। जैसे मेरे केस में आपने देखा, इससे पहले भी मैं यहाँ पे इनसे पर्सनल लोन ले चुका हूँ, मैंने उसकी सभी ईएमआई टाइमली में पे कर चुका हूँ। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोग को काफी अच्छा लगा होगा। फिर भी grow app se loan kaise lete hain, इससे रिलेटेड आपका कोई सवाल है या groww se loan लेने में आपको कुछ इशू हो रहा है तो इस वीडियो के नीचे आप कमेंट करिएगा, मैं कोशिश करूंगा एक जेन्युइन रिप्लाई देने की। चलिए दोस्तों, मिलते हैं और किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।